आदियोगिक प्रशेक्शन संस्तान हमीरपूर में चात्राओं को कानून की जानकारी परदान की गई किस तरह से कानूनी साहिता पराप्त की जा सकती है इस बारे में स्टेट बार काउंसल के मेंबर और एड़ोकेट रोईट शर्मा ने विस्तार पूरवकत जानकारी उपलद करवाई इस दोरान आईटियाई हमीरपूर के सभी ट्रेड्स की चात्राएं उपस्तित रही तथा उन्होंने कानून से संबंदित कई सवाल भी पूछे चात्रों द्वारा पूछे गई सवालों का अधीवकता रोई शर्मा ने जवाब भी दिया रोई शर्मा ने बताया क अगाम इस समय में आईटियाई तथा स्कूलों में जाकर कानूनी जागरुकता कारिकरम चलाए जाए जाएंगे ताकि चातर जीवन से भी बच्चों को कानून की जानकारी मिल सके उन्होंने कहा कि चातर जीवन में कानून की सही डंक से जानकारी चातरों को उपलब्द नह ही होती है जब इन्हें चाहतर जीवन में से ही कानून की सही जानकारी होगी तो इन निश्चित तौर पर इन्हें भविश्य में इसका लाभ भी मिलेगा हम गौर्मेंट मेडिकर आई टे कॉलेग में आये थे और यहां पर हमने जो इनकी यहां पर फिमेल स्कुलेंट्स की स्टैम जादा है इसके लिए हमने इनको एक छोटा सार नीगल अवेरनेस एक वोलेंटरली करी है ताकि आने वाद इस समय में जो जो इस तरह फी चैनलेंजि इसलिए यहां पर करीगे कि जो एज गूप यहां पर अवेलेबल है उस एज गूप में इनको ज़्यादा तरीके से मेंटली वेर कने जो इस तक के हमें आ जाए हैं और आने वाले समय में जहां कहीं भी इस एज गूप में बचे प्राइवेट एंशूप के होगे गौर्मन